हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं रोहित सिंह एक बार फिर अपने इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म, अपने इस YouTube channel GMR Competition Edge पर मैं आ चुका हूं अपनी उसी कंटिन्यूटी को बरकरार रखते हुए, ताकि आप अपने घरों से घरों से ही इस कोरोना कोविड 19 की जो सिचुएशंस बनी हुई है, जहां पर हम अपने घरों में बंद हैं, कैद हैं, उस उस विपत्ति को, उस विपदा को भी अपॉर्चुनिटी में कन्वर्ट करते हुए अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रखें। मैं आपसे ऐसे ही रोज लाइव मिलता रहूंगा। ठीक साढ़े आठ बजे आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर जीएमआर Competition Edge पर आना है। और अगर आपको लगता है ये चैनल आपके लिए बेनिफिशियल है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें, और अगर आपको नहीं लगता है तो आप इसे डिसलाइक भी कर सकते हैं, चॉइस इज योर्स। तो दोस्तों, हम लोगों ने पिछले लेक्चर्स में बात की थी PROFIT & LOSS, हम लोग टॉपिक पढ़ रहे थे, तीन लेक्चर्स हम लोग पढ़ रखे हैं, बहुत सारे वेरिएशंस के बारे में बात की थी। लास्ट लेक्चर्स को कंटिन्यू करते हुए उसमें हम लोग जो वेरिएशंस पढ़े थे लास्ट, वहां पर cost price same, no profit no loss का केस पढ़ा था, और कॉस्ट प्राइस अगर डिफरेंट हो तो ही पढ़ा था। ओवरऑल प्रॉफिट या लॉस हो उसके बारे में भी हम लोगों ने बात की थी, दो से ज्यादा आर्टिकल हो उस पर भी हम लोगों ने बात की थी। उसके बाद हम लोग आए थे सेलिंग प्राइस सेम वाले वेरिएशन पे, जहां सेलिंग प्राइस सेम हो, सेलिंग प्राइस सेम हो, नो प्रॉफिट नो लॉस का केस हम लोगों ने लास्ट क्लास में देख लिया था। आज के इस लेक्चर में उसी चीज को आगे बढ़ाएंगे हम लोग और बात करेंगे जब सेलिंग प्राइस तो सेम हो बट ओवरऑल कुछ प्रॉफिट या लॉस भी हो रहा हो, तो उस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। तो आइए बढ़ते हैं और लेते हैं आज के अपने सेशन का सबसे पहला एग्जाम्पल जो आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन अगर दोस्तों ध्यान से अगर आप पढ़ो तो क्वेश्चन में कह रहा है a shopkeeper sell two watches each at triple nine rupees. एक दुकानदार दो घड़ियों को, घड़ियों में प्रत्येक को नौ सौ निन्यानवे रुपए पर बेचता है। देखो वो दोनों को नौ सौ निन्यानवे ईच पर बेच रहा है, मतलब दोनों का सेलिंग प्राइस क्या है, सेम। तो आइए हम बात करते हैं, सबसे पहले लिख लेते हैं सेलिंग प्राइस वन वन, तो हमारे पास टोटल हो जाएगा टू। ये आर्टिकल ए, आर्टिकल बी, और ये मैंने यहां लिख लिया टोटल। टोटल सेलिंग प्राइस मैंने लिख लिया। यहां पर वन वन मैंने इसलिए लिखा क्योंकि दोनों का सेलिंग प्राइस सेम है, वो ईच नाइन नाइन रुपीज में कह रहा है। आपका मन करे तो आप चाहो तो nine nine rupees, nine triple nine, triple nine और दोनों को जोड़ के भी यहां लिख सकते हो। काटोगे तो आपको जो रेशियो मिलेगा वो सेम मिलेगा। अब बात करते हैं प्रॉफिट या लॉस की। क्वेश्चन में अगर आप आगे बढ़े तो क्वेश्चन में कह रहा है उसे फर्स्ट आर्टिकल पर thirty three whole one upon three percent का प्रॉफिट होता है। पहले वस्तु पर तैंतीस सही एक बटे तीन प्रतिशत का लाभ होता है। Thirty three whole one upon three percent का मतलब होता है बच्चों वन बाई थ्री। चूंकि प्रॉफिट है तो हम वन लिखेंगे और प्रॉफिट कॉस्ट प्राइस पर होता है। तीन का खरीदा एक का प्रॉफिट, हमें यहां पर सेलिंग प्राइस लिखना है, यानी तीन का खरीदा, एक का प्रॉफिट यानी चार। ये सारी चीजें मैं आपको परसेंटेज में भी और पिछले लेक्चर्स में भी एक्सप्लेन कर चुका हूं। तो चीजों को थोड़ा डायरेक्ट लिखने की आदत डालिए। Thirty three whole one upon three percent का प्रॉफिट है, मतलब वन बाई थ्री, तो हम लोग लिखेंगे वन बाई फोर, प्रॉफिट है इसलिए प्लस में। सेकंड पे पूछ रहा है कितने का प्रॉफिट या लॉस होगा ताकि ओवरऑल पूरे सौदे पर, ओवरऑल जो ट्रांजेक्शन है उस पूरे सौदे पर उसे टेन परसेंट का हो जाए लॉस। याद रखिएगा पूरे सौदे पर टेन परसेंट का लॉस हो रहा है। टेन परसेंट का मतलब होता है वन अपॉन टेन। चूंकि लॉस है ओवरऑल लॉस है इसलिए माइनस लॉस वन होगा, और यहां पर सेलिंग प्राइस दस का आर्टिकल एक का लॉस यानी बेचा गया नौ में। पहले पे प्रॉफिट था thirty three whole one upon three percent का वन बाई थ्री, इसलिए हमने वन दोनों को जोड़ के फोर लिखा क्योंकि प्रॉफिट है। सेकंड हमें फाइंड आउट करना है और ओवरऑल हमें जो लॉस हुआ है वो टेन परसेंट का है, तो टेन परसेंट का मतलब होता है वन बाई टेन, चूंकि लॉस है तो वन अपॉन नाइन माइनस करेंगे और लॉस है तो साइन लगाना ना भूलें। इस मेथड में साइन का आपको यूज करना होगा क्योंकि ये एलिगेशन का लास्ट का स्टेप एक तरह से होता है। बस आप इसे सॉल्व कर लीजिए, आपको आंसर मिल जाएगा। इसे मैंने सॉल्व किया, ये आया one by four x is equal to minus two upon nine. तो यहां से मेरे पास वैल्यू आई minus two upon nine minus one upon four, यानी minus eight minus nine upon thirty six, eight nine thirty six. ये आ गया minus seventeen upon thirty six. ये मेरे पास वैल्यू आई। क्वेश्चन जो मैंने लिए हैं वो अपनी तरफ से डेटा लिए हैं मैंने। पेपर्स वगैरह में जो आपको डेटा मिलता है वो प्रॉपर डेटा होते हैं, तो आपके जो परसेंट वगैरह आते हैं वो काफी मतलब सही तरीके से बीस परसेंट पच्चीस परसेंट इस तरह से आते हैं। या मैं डेटा रैंडम ले रहा हूं अपनी तरफ से, तो एग्जाम्पल में उसमें कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी क्वेश्चन है आप इसको करेंगे उससे कोई मतलब नहीं है। तो मैंने सॉल्व किया तो मेरे पास यहां पर जो वैल्यू आई वो आई minus seventeen upon thirty six minus सत्रह बटे छत्तीस। माइनस डिनोट कर रहा है कि मुझे हो रहा है लॉस, तो बच्चों यहां पर हुआ है हमें लॉस और ये लॉस हुआ सेवनटीन का। अब आप मुझे एक बात बताइए कि आपने थर्टी सिक्स में कोई आर्टिकल बेचा, चूंकि हम लोग सेलिंग प्राइस पर सॉल्व कर रहे हैं तो नीचे सेलिंग प्राइस आया है थर्टी सिक्स पर अगर आप कोई आर्टिकल बेचते हैं तो आपको सेवनटीन रुपीज का लॉस होता है, तो फिर कॉस्ट प्राइस कितना होगा? तो कॉस्ट प्राइस के लिए दोनों को जोड़ कर दीजिए, जोड़ दीजिए। लॉस और सेलिंग प्राइस को जोड़ने से ही क्या मिलता है? कॉस्ट प्राइस। तो हमने इसको जोड़ दिया, ये आ गया fifty three. Seven plus six thirteen three carry one three plus one four plus one five. Percent निकालना है इंटू हंड्रेड, यानी हमारा आंसर आया seventeen hundred upon fifty three percent. आपने आंसर कमेंट बॉक्स में भी देते रहे, बहुत सारे लोगों ने आंसर दिया था, कुछ लोग के सही भी हैं कुछ लोग के गलत भी हैं। तो गलत सही से आपको घबराना नहीं है, कोशिश करते रहिए, आंसर देते रहिए। डेटा मैं क्वेश्चंस में अपनी तरफ से खुद लेता हूं, इसलिए मेरे बहुत सारे क्वेश्चंस के आंसर इस तरह से फ्रैक्शंस में आ जाते हैं, तो उस पर आप ध्यान ना दीजिए, प्रोसेस समझिए, तरीका समझिए और आप उसे किसी भी क्वेश्चंस में अप्लाई करिए, वो हर जगह अप्लीकेबल है।
तो ये आज के सेशन का पहला एग्जांपल था जहाँ सेलिंग प्राइस तो सेम है बट ओवरऑल हमें प्रॉफिट या लॉस हो रहा है। पिछले टर्म पे हमने पढ़ा था सेलिंग प्राइस सेम था but no profit no loss था। अब अगर हम बात करें कि सेलिंग प्राइस सेम ना हो, अगर सेलिंग प्राइस सेम नहीं है और ओवरऑल प्रॉफिट या लॉस भी हो रहा है और आर्टिकल्स भी दो से ज्यादा हो जाएँ तो कैसे सॉल्व करेंगे? तो आइए उसको समझने के लिए अगले एग्जाम्पल की तरफ बढ़ते हैं। अगला एग्जाम्पल जो कि आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, जिसे आप पढ़ें, क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़ें और क्वेश्चन को पढ़ने के बाद अपने अपने आंसर्स भी कमेंट बॉक्स में देते रहें, क्वेश्चंस को सॉल्व भी करते रहें और फिर मैच करें मेरे प्रोसेस से। मैं जब सॉल्व कर लूं कि कहां गलती हुई, अगर गलती हुई तो, और अगर सही हुई तो कॉन्फिडेंस बूस्टअप होगा आपका। तो अगला जो क्वेश्चन है, अगला जो एग्जांपल है, उसमें कह रहा है कि तीन वस्तुएं हैं। A shopkeeper has three article A B and C. एक दुकानदार के पास तीन वस्तुएं थी ए बी और सी, तो मैंने लिख लिया और यहां लिखा टोटल। और कह रहा है कि ratio of their selling price is, और उनके विक्रय मूल्यों का जो अनुपात है, रेशियो ऑफ सेलिंग प्राइस, वो है three ratio four ratio one, तीन अनुपात चार अनुपात एक, वो मैंने लिख लिया थ्री फोर एंड वन। तो total three plus four seven plus one eight. तीन आर्टिकल थे एबीसी जिनके सेलिंग प्राइस के रेशियो में गिवन था थ्री फोर एंड वन, हमने लिख लिया, ओवरऑल हो गया एट। अब वो कह रहा है फर्स्ट आर्टिकल पे उस शॉपकीपर को 25% का हुआ है, फर्स्ट आर्टिकल पे क्वेश्चन में कह रहा है कि उसको 25% का लॉस हुआ है। अब पहले आर्टिकल पे 25% का लॉस हो रहा है, 25% का मतलब होता है वन बाई फोर, चूंकि लॉस है तो हम लोग लिखेंगे वन अपॉन थ्री और लॉस है तो माइनस, ठीक, इस बात का ध्यान रखिएगा। पहले पे लॉस था इसलिए minus one upon three minus लिखा, और 25% का था वन बाई फोर लॉस है इसलिए वन बाई थ्री। इन चीजों को अब आप डायरेक्ट लिखते हुए चलिए, आप परसेंटेज ही पढ़ चुके हैं पूरा और प्रॉफिट एंड लॉस के भी कितने सारे लेक्चर्स हो चुके हैं, तो अब इन सब चीजों की हैबिट आपकी बन गई होगी, परसेंट की वैल्यू डायरेक्ट लिखना। तो ये मैंने लिखा पहले पे लॉस था 25% का, तो वन बाई फोर यानी वन बाई थ्री माइनस करके लिखा, साइन जरूर लगाइएगा, लॉस है तो माइनस। सेकंड पर उसे प्रॉफिट हो रहा है, वो प्रॉफिट हो रहा है उसे thirty three whole one upon three percent का। सेकंड आर्टिकल पर तैंतीस सही एक बटे तीन प्रतिशत का प्रॉफिट हो गया। तैंतीस सही एक बटे तीन प्रतिशत का मतलब होता है वन बाई थ्री, चूंकि प्रॉफिट है तो हम लोग लिखेंगे वन अपॉन फोर। जबकि थर्ड आर्टिकल पर, तीसरी वस्तु पर उसे बीस परसेंट का प्रॉफिट हुआ। बीस परसेंट का मतलब होता है वन अपॉन फाइव, एक बटे पांच।
तो चूंकि ये प्रॉफिट हमारे पास कॉस्ट प्राइस पे है तो सेलिंग प्राइस पे लिखना है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे 20% का प्रॉफिट मतलब वन अपॉन सिक्स। पहले पे लॉस था, सेकंड पे प्रॉफिट था, थर्ड पे प्रॉफिट था, सेकंड पे प्रॉफिट था thirty three whole one upon three percent का, तो वन बाई थ्री तो वन बाई फोर। थर्ड पे हमारे पास ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट था मतलब वन बाई फाइव, प्रॉफिट है तो वन बाई सिक्स, और फर्स्ट पे लॉस था ट्वेंटी फाइव परसेंट का, इसलिए वन बाई थ्री माइनस के साथ। हमें बताना है ओवरऑल प्रॉफिट और लॉस, मतलब इस बार हमें ये फाइंड आउट करना है। सॉल्व कर लीजिए दोस्तों, आपको आंसर मिल जाएगा। ये आया माइनस वन, ये आया प्लस वन, और ये आपके पास आया one by six is equal to eight x. इनको मल्टीप्लाई करके यहां लिखा, इनको मल्टीप्लाई करके यहां लिखा, इनको मल्टीप्लाई करके यहां लिखा, इक्वल टू उनको मल्टीप्लाई करके यहां लिखा विथ साइन। ये कैंसिल आउट हो गया। हमारे पास जो वैल्यू आई वो आया eight x is equal to one upon six, तो एक्स की वैल्यू आ गई वन अपॉन फोर्टी एट, एक बटे अड़तालीस। One upon forty eight plus में आया है, प्लस में आने का मतलब ये प्रॉफिट है, और प्रॉफिट या लॉस कॉस्ट प्राइस पे कैलकुलेट होता है, बट हमारा डेटा सेलिंग प्राइस पे आया है, मतलब ये तो प्रॉफिट है और ये सेलिंग प्राइस है। तो आइए जरा इसे कॉस्ट प्राइस पे कैलकुलेट कर लें, तो हमारा जो एक्चुअल प्रॉफिट परसेंट होगा, प्रॉफिट वन का 48 पर बेचा, वन का प्रॉफिट मतलब खरीदा 47 का, तो one upon forty seven into hundred यानी hundred upon forty seven percent, यानी अप्रोक्सीमेटली टू परसेंट के प्रॉफिट के आसपास हमारा आंसर आएगा। तो ये दोस्तों हम लोगों ने बात कर ली, जो पिछला लेक्चर था उसी के ये दो वेरिएशन छूटे हुए थे, एक वेरिएशन छूटा हुआ था selling price same but overall profit and loss, मैंने डिफरेंट पे भी करा दिया और दो से ज्यादा हो उस पर भी करा दिया। ये प्रोसेस आपका इस तरह के हर क्वेश्चंस में अप्लीकेबल है। इस वेरिएशन में बस आपको एक बात का ध्यान रखना है, इस प्रोसेस को आपको करते समय एक बात का ध्यान रखना है कि प्रॉफिट है तो प्लस में, लॉस है तो माइनस में लिखिए, और ये जो चेंज करना है ये वही करना है जहां सेलिंग प्राइस का रिलेशन होगा, जहां कॉस्ट प्राइस का रिलेशन होगा, वहां आपको चेंज करने की आवश्यकता नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि प्रॉफिट और लॉस कॉस्ट प्राइस पर ही होता है और आपको रिलेशन भी कॉस्ट प्राइस का ही दिया होता है। लेकिन प्रॉफिट लॉस कॉस्ट प्राइस पर तो है, बट यहां सेलिंग प्राइस पर रिलेशन दिया था, इसलिए हमने उसे सेलिंग प्राइस के रेस्पेक्ट में चेंज कर लिया। तो उम्मीद करता हूं कि आपको इस वाले वेरिएशन में कोई दिक्कत नहीं आई होगी। अगर आपको कोई डाउट वगैरह हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखें, या मेरा पर्सनल नंबर भी आप सभी बहुत सारे लोग के पास है, उस पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। किसी कोई डाउट हो तो मुझे व्हाट्सएप कर सकता है इस नंबर पे, और इससे रिलेटेड प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी आप मुझसे इस नंबर पे ले सकते हैं। किसी भी लेक्चर, जब भी कोई लेक्चर हो उसके बाद अगर आपको इससे रिलेटेड प्रैक्टिस क्वेश्चन चाहिए तो आप मेरे से इस नंबर पे मुझसे ले सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर है, इस पे व्हाट्सएप करके भी आप ले सकते हैं। या हमारा Competition Edge, GMR Competition Edge का टेलीग्राम चैनल है, आप उसमें भी, अ, जुड़ सकते हैं। वहां पे भी आपको सारे सब्जेक्ट के कंटेंट वगैरह, क्लासेस वगैरह भी आपको वहां पर सारे मटेरियल्स भी आपको वहां पे अवेलेबल हो जाएंगे। तो ये बात कर लगी हम लोगों ने सेलिंग प्राइस सेम की।
बढ़ते हैं आज के सेशन के नेक्स्ट टाइप की तरफ। तो दोस्तों अगले टाइप की अगर मैं बात करूं तो अगला टाइप भी काफी अच्छा है, इस पे बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में। और इसमें जो क्वेश्चन बनता है मेनली वो दो तरह का बनता है, बनता तो वैसे तीन तरह का है। यहाँ पे रेट गिवन होता है। एक वेरिएशन हम पहले पढ़ चुके हैं इसका, जो कैंडीज वाला था, जहां एक रेट गिवन होता है कॉस्ट प्राइस का या सेलिंग प्राइस का, दूसरा रेट आपसे पूछता है। जैसे मैंने आपको क्वेश्चन कराया हुआ है, आप फर्स्ट लेक्चर अगर आप देखें, जो लोग नहीं देखे वो फर्स्ट लेक्चर के थ्रू जाएं तो आप देखोगे वहां कैंडीज वाले मैंने क्वेश्चंस कराए हैं और उसमें मैंने आपको कराया है कि पांच रुपए में चार आर्टिकल, पांच टॉफियों की दर से कुछ, एक पांच रुपए में चार की दर से एक दुकानदार ने कुछ टॉफियां खरीदी तो किस दर पर बेचे ताकि उसे बीस परसेंट का प्रॉफिट हो जाए। इस तरह के क्वेश्चन। एक रेट गिवन होता था, वो कॉस्ट प्राइस का भी हो सकता था, वो सेलिंग प्राइस का भी हो सकता था। दूसरा रेट आपसे पूछता था कि बताइए खरीदने का रेट या बेचने का रेट या इतने प्रॉफिट पर या इतने लॉस पर बेचने का रेट क्या होगा। इसके दो वेरिएशन और होते हैं जिसके बारे में हम लोग बात यहां पर करेंगे, जहां पर दो रेट गिवन हो या दो से ज्यादा भी हो सकता है। दो रेट जिसमें एक कॉस्ट प्राइस का होगा और एक सेलिंग प्राइस का होगा, और इसका नेक्स्ट वेरिएशन जो आएगा उसमें दो रेट कॉस्ट प्राइस के और एक रेट सेलिंग प्राइस का होगा और नंबर ऑफ आर्टिकल भी सेम होंगे। तो उसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो आओ बच्चों जरा इस पर भी ध्यान देते हैं और उसके लिए चर्चा करते हैं। हम लोग लेते हैं अगला एग्जाम्पल। तो अगला एग्जाम्पल आ चुका है हमारे अगले वेरिएशन का, जो आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। क्वेश्चन में कह रहा है a shopkeeper purchase some candies at the rate of five for four rupees. एक दुकानदार ने चार रुपए में पांच की दर से कुछ टॉफियां खरीदी। और shopkeeper purchase some candies at the rate of five for four rupees. एक दुकानदार ने चार रुपए में पांच की दर से कुछ टॉफियां खरीदनी। खरीदने का रेट हमारे पास कॉस्ट प्राइस का रेट हमारे पास गिवन है, चार रुपए में पांच की दर से कुछ टॉफियां खरीदी, five for four rupees, and he sell them at a rate of three for two rupees, और उसने इसे दो रुपए में तीन की दर से बेच दिया। And he sell them at a rate of three for two rupees, और इसने उसे दो रुपए में तीन की दर से बेच दिया। देन फाइंड, पहला क्वेश्चन आपसे कह रहा है then find his profit percent, तो उसका लाभ प्रतिशत बताइए। अब इस क्वेश्चन को करने के लिए मैं सबसे पहले मेथड की बात करूं, अगर बेसिक मेथड की, मेथड नंबर वन, तो उसमें आपको क्या करना होगा, कॉस्ट प्राइस चार रुपए में पांच खरीदा तो एक का दाम चार बटे पांच, और सेलिंग प्राइस दो रुपए में तीन खरीदा बेचा तो एक का दाम दो बटे तीन। आपको कॉस्ट प्राइस सेलिंग प्राइस पता है, PROFIT LOSS निकाल लीजिए। तो यहां पर आपको दिख रहा होगा कि four by five two by three, four by five two by three में फोर बाई फाइव बड़ा है, यानी यहां पर हमें हो रहा है लॉस। लॉस कितने का, अब कुछ बच्चे अगर ये सोच रहे हैं कि सर आपने इतना जल्दी कैसे पता कर लिया कि लॉस हो रहा है, यानी कॉस्ट प्राइस बढ़ा है, सेलिंग प्राइस छोटा है, तो मैंने ऐसे पता किया, इसके डिनोमिनेटर को ऊपर मल्टीप्लाई कर दिया 12 और इसके डिनोमिनेटर को इसके ऊपर मल्टीप्लाई कर दिया 10, यानी ये 12 और ये 10, और 12 और 10 में 10 छोटा होता है, मतलब सीपी बड़ा है, मतलब लॉस। तो आओ जरा लॉस परसेंट निकालें, कितने का लॉस हुआ। तो लॉस होता है सीपी माइनस एसपी, तो सीपी फोर अपॉन फाइव है, एसपी टू अपॉन थ्री, ये लॉस हो गया, अपॉन सीपी इंटू सौ, ये हमारे पास लॉस की वैल्यू आई। और अगर मैं इसे कैलकुलेट करूँ तो ये होगा बच्चों 12, ये हो जाएगा 10, तो हमारे पास आएगा टू अपॉन फिफ्टीन। इसको सॉल्व किया मैंने, उसकी वैल्यू टू अपॉन फिफ्टीन, और ये फोर बाई फाइव है तो फोर नीचे ही रहेगा, फाइव चला जाएगा ऊपर इंटू हंड्रेड। ठीक, अब यहां से इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो फाइव से कट गया ये थ्री टाइम्स में, टू से कट गया ये टू टाइम्स, टू से कट गया ये फिफ्टी टाइम्स, तो हमारे पास आंसर आया फिफ्टी अपॉन थ्री परसेंट, पचास बटे तीन प्रतिशत या सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत का हमें क्या हुआ, लॉस हुआ। ये हमारे पास यहां पर आया लॉस। बिल्कुल पहला और इजी वेरिएशन है, बिल्कुल आसान सा, बिल्कुल पच्चीस पैसा टाइप वेरिएशन, जिसको मैंने आपको बेसिक से सॉल्व करके बताया। आप खुद ही देख सकते हैं बेसिक्स में ये कितना है, बेसिक मेथड में ही ये कितना छोटा प्रोसेस है, तो आगे भी तो और ये और छोटा हो जाएगा। तो ये पहला होता है इसका करने का तरीका। दूसरा तरीका क्या है? दूसरा तरीका आपको जिससे करना है, आप जिस प्रोसेस का यूज करेंगे मैं उसकी बात कर रहा। सेकंड प्रोसेस की अगर बारे में बात करूं, थोड़ा सा मैं रब कर दूं ताकि स्पेस हो जाए। इसको करने का सेकंड प्रोसेस है जिसे आपको यूज करना है, वो क्या है, तो उसमें देखो करना क्या आपको, सेकंड प्रोसेस के बारे में बात कर रहा। यहां पे आर्टिकल सेम है, आर्टिकल आपको सेम करना है, नंबर ऑफ आर्टिकल सेम करने, क्योंकि आपको प्रॉफिट या लॉस परसेंट निकालना है, तो आपको जितने आर्टिकल का कॉस्ट प्राइस लेना है उतने आर्टिकल का ही सेलिंग प्राइस भी लेना होगा। प्रॉफिट या लॉस में नंबर ऑफ आर्टिकल परसेंट निकालते समय नंबर ऑफ आर्टिकल सेम होने चाहिए। तो यहां पर आपको क्या करना है कि आर्टिकल यानी वस्तुओं की संख्या पर ध्यान देना है। वस्तुओं की संख्या यहां लिखी हुई है, ये पांच है, ये तीन है, तो ऊपर वाले को तीन से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो बारह पंद्रह, तीन से मल्टीप्लाई किया बारह और ये हो गया पंद्रह, और नीचे वाले को पांच से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो दस रुपए में पंद्रह। ये कॉस्ट प्राइस खरीदने का रेट, ये सेलिंग प्राइस बेचने का रेट, यानी आपने पंद्रह टॉफियां बारह की खरीदी हैं और पंद्रह टॉफियां आपने दस की बेची हैं, तो आपको दो रुपए का लॉस हो गया। ये लॉस होता है सीपी पर इंटू सौ, तो ये हमारे पास लॉस आ गया फिफ्टी अपॉन थ्री परसेंट, यानी सोलह सही दो बटा तीन प्रतिशत। देखो मैं आपको कई सारे प्रोसेस बता रहा है, इसका मतलब ये नहीं है कि मुझे बहुत ज्यादा आता है, मैं आपको ये दिखाना चाह रहा, मैं आपको बस इतना समझाना चाह रहा कि चीजें एक दूसरे से रिलेटेड होती हैं। जो भी आप टेक्स्ट पढ़ते हैं उसके पीछे का कॉन्सेप्ट जानना भी इंपॉर्टेंट है, ताकि आप उस चीज को कई क्वेश्चंस में यूज कर पाए। अगर आप चीजों को रटोगे तो अगले वेरिएशन में जाके आप अटक जाएंगे, इसलिए समझ कर चीजों को पढ़ना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ना कि रटना।
तो ये मैंने इस प्रोसेस से यहाँ पर सॉल्व कर दिया। मैंने आपको क्यों कहा कि आप इस प्रोसेस सॉल्व करना, उसका एक रीजन है। इस प्रोसेस के अलावा भी मैं एक प्रोसेस और बताऊँगा जो इससे भी थोड़ा छोटा है, बट इससे मैं सॉल्व करने की सलाह आपको इसलिए दे रहा है क्योंकि यहाँ पर आपको सारी चीजें दिख रही हैं। पंद्रह आर्टिकल का कॉस्ट प्राइस, पंद्रह आर्टिकल का सेलिंग प्राइस। अब जैसे अगर आप क्वेश्चन में देखें तो क्वेश्चन में जो सेकंड पार्ट है, सेकंड पार्ट वाले क्वेश्चन में कह रहा है कि बताइए कि अगर उस दुकानदार ने 45 टॉफियाँ बेची, 45 कैंडीज अगर वो सेल करता है तो उसे कितने रुपए का प्रॉफिट या लॉस होगा। यानी ये तो फर्स्ट पार्ट का आंसर आया। अगर मैं सेकंड पार्ट की बात करूँ इस क्वेश्चन के कि अगर वो 45 टॉफियाँ बेचता है तो उसे कितने रुपए का प्रॉफिट या लॉस हुआ, तो वो भी आप यहाँ से इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं क्योंकि आपको पता है। क्या पता है कि 15 वस्तु खरीदकर 12 रुपए में और 15 वस्तु को 10 रुपए में बेचने पर आपको 2 रुपए का लॉस हो रहा है। आपको 2 रुपए क्या हो रहा है? लॉस। यानी 15 आर्टिकल पर, 15 आर्टिकल पर आपको 2 रुपए का हो रहा है लॉस। तो आपसे 45 आर्टिकल पूछ रहा है तो 15 का 3 गुना 45 यानी 2 का 3 गुना 6 रुपए का आपको क्या होगा? लॉस होगा। यानी मैंने आर्टिकल देकर आपसे लॉस की वैल्यू पूछ ली या लॉस की वैल्यू देकर आपसे आर्टिकल पूछा जाए, वो सारी चीजों को आप यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हैं। इस मेथड से ये आपके लिए थोड़ा सा बेनिफिशियल होता है। और वैसे छोटा तो यह है ही, इतना पार्ट तो आपका क्वेश्चन का ही लिखा है, आप इसे चाहो तो ओरली भी कैलकुलेट कर सकते हैं। मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन जो आपके पेपर में आते हैं वहाँ पर 70% क्वेश्चन में प्रॉफिट या लॉस परसेंट पूछा जाता है, लेकिन 30% क्वेश्चन ऐसे भी होते हैं जहाँ पर आपसे कैंडीज या आर्टिकल या प्रॉफिट या लॉस की वैल्यू को भी पूछा जा सकता है। अब इसको करने का जो तीसरा मेथड है यानी थर्ड मेथड, थर्ड मेथड में आपको क्या करना है, तो आइए जरा थर्ड मेथड की तरफ बढ़ते हैं। तो तीसरा मेथड जो है उसमें आपको बस एक काम करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई। अगर मैं थर्ड मेथड में बात करूँ तो आप क्रॉस मल्टीप्लाई करिए, फोर इंटू टू इसका मल्टीप्लाई इसमें, ये आया एट, फाइव इंटू टू ये आया टेन, ये हो गया कॉस्ट प्राइस, ये हो गया आपका four into sorry four into three ये आपका ट्वेल्व और फाइव इंटू टू ये आपका टेन, ये आया कॉस्ट प्राइस और ये आपका आया सेलिंग प्राइस। अब इस मेथड में जो सबसे समझने वाली बात जो है वो क्या है कि क्रॉस मल्टीप्लाई करने पे 12 और 10 दो वैल्यूज तो हमारे पास ही आ रही हैं। अब हम कैसे पता करें कि इन दो वैल्यूज में कॉस्ट प्राइस कौन सा है और सेलिंग प्राइस कौन सा है, तो इसे पता करने के लिए बहुत सारे लोग इसी को बताते हैं और इसी को ट्रिक या आग लगाओ मेथड बता देते हैं और आप भी खुश हो जाते हो कि हमें ट्रिक मिल गया, ऐसे ऐसे मल्टीप्लाई कर दिया और हमारे पास आंसर आ गया। तो ये कोई ट्रिक नहीं है, ये एक बेसिक सा कॉन्सेप्ट है। क्या है, पिछले मेथड में ही को ही आपने यहाँ पर लिखा है। देखो पिछले मेथड में हमने क्या किया था, पिछले मेथड में हमने इसको तीन से मल्टीप्लाई करके लिखा था बारह और पंद्रह, पंद्रह बारह रुपए में पंद्रह, और इसको हमने पांच से मल्टीप्लाई करके दस रुपए में लिखा था पंद्रह।
आप यहाँ पे भी वही कर रहे हैं, मैंने इसमें तीन से मल्टीप्लाई किया, तीन यहाँ भी हो रहा है और यहाँ भी हो रहा है, यानी ये तीन मल्टीप्लाई तो हो रहा, उसी को आपने बारह लिखा। और यहाँ पर ये फाइव था तो हमने इन दोनों को फाइव से मल्टीप्लाई किया, यानी फाइव इसमें भी हो रहा है और इसमें भी हो रहा है, तो ये वाली वैल्यू का आपने यहाँ लिखा। क्रॉस वाली वैल्यू को ही क्यों लिखा, क्योंकि क्रॉस वाली वैल्यू ही रुपीज में आई थी। देखो five into three, four into three, twelve, five into two यानी टेन, क्योंकि PROFIT LOSS हमें इसी से मतलब था परसेंट निकालने के लिए, तो हम लोग यहाँ पर आप ऐसे सॉल्व कर सकते हैं। अब वो तो मैंने पिछले मेथड से बताया कि आप यहाँ कर क्या रहे हैं, लेकिन अगर आप इसका यूज कर रहे हैं क्रॉस मल्टीप्लाई का और आपको यहाँ से पता करना है कि कौन सा कॉस्ट प्राइस कौन सा सेलिंग प्राइस, तो आप इसको अगर इस मेथड को यूज करना चाहते हैं तो थोड़ा समझ के करिएगा कैसे। Four into three twelve, five into two ten तो आया। अब आपको देखना है कॉस्ट प्राइस में रुपीज वाला जो टर्म है वो है फोर, तो ये जहाँ भी मल्टीप्लाई होगा कॉस्ट प्राइस ही देगा। तो फोर इंटू थ्री ट्वेल्व, यानी ये कॉस्ट प्राइस है, तो कॉस्ट प्राइस वाला ये टर्म यहाँ मल्टीप्लाई हुआ है। ये सेलिंग प्राइस का रेट था, इसका जो रुपीज वाला टर्म यानी ये जो टू है वो जहाँ भी मल्टीप्लाई होगा वहाँ पर सेलिंग प्राइस देगा, मतलब ये हमारे पास क्या है, सेलिंग प्राइस। तो यहाँ पर हमें हुआ लॉस, लॉस हुआ हमारे पास टू का, और ये लॉस होता है सीपी पर इंटू सौ, यानी फिफ्टी अपॉन थ्री परसेंट, यानी सोलह सही दो बटे तीन परसेंट का क्या हो गया लॉस। ये तो फर्स्ट पार्ट की बात हमने कर ली। दिक्कत यहाँ पर फिर सेकंड पार्ट में आती है। सेकंड पार्ट में परसेंट नहीं पूछा गया, सेकंड पार्ट में आपसे पूछा गया है कि बताइए कि अगर उसने 45, 45 कैंडीज बेची तो उसे कितने रुपए का प्रॉफिट या लॉस होगा। अब हमारे पास सीपीएसपी की वैल्यू है, लेकिन हमें यह नहीं पता है कि ये कितने आर्टिकल का कॉस्ट प्राइस या सेलिंग प्राइस है। ये भी तो पता होना चाहिए कि 12 में बेचा और 10 का, 10 में बेचा और 12 खरीदा, लेकिन हमने 10 में बेचा और 12 खरीदा, लेकिन खरीदा और बेचा कितना आर्टिकल, नंबर ऑफ आर्टिकल क्या थे, एक था, दो था या तीन था, वो कितने थे। परसेंट इसलिए निकल गया क्योंकि मैंने आपको पहले भी कह रखा है PROFIT LOSS परसेंट आर्टिकल पर डिपेंड नहीं करता, ये एक का हो, दो का हो, दस का हो, आपका परसेंट वही रहेगा। बट वैल्यू निकालने के लिए PROFIT AND LOSS की नंबर ऑफ आर्टिकल का पता होना भी जरूरी है। तो अगर आप इस प्रोसेस के थ्रू जा रहे हैं तो आप कैसे पता करेंगे, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करने के बाद जब आपने वैल्यू लिख ली तो आर्टिकल यहाँ लिखे हुए हैं, इनको मल्टीप्लाई कर लीजिए फाइव इंटू थ्री, ये आएगा फिफ्टीन, फिफ्टीन का मतलब पंद्रह यहाँ से भी और पंद्रह यहाँ से भी, ये तीस आर्टिकल का कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस है। यानी हम घूम फिर कर अगर बात करें तो जो मैंने इसके पहले मेथड बताया था आप वही काम कर रहे हैं, क्योंकि वहाँ पे मैं जोड़ता था तो लिखता था बाईस रुपए, ये पंद्रह आर्टिकल का कॉस्ट प्राइस और ये पंद्रह आर्टिकल का सेलिंग प्राइस। तो करना आपको वही काम है। तो यहाँ से करना चाहते हैं तो क्रॉस मल्टीप्लाई करके परसेंट निकालिए, क्योंकि ज्यादातर क्वेश्चन में परसेंट पूछता है। वैल्यू निकालने के लिए आप क्या करेंगे, फाइव इंटू थ्री फिफ्टीन, यानी ये जो जितना भी डेटा लिखा गया है वो पंद्रह आर्टिकल का है, पंद्रह वस्तुओं का डेटा है, यानी पंद्रह आर्टिकल का कॉस्ट प्राइस बारह और सेलिंग प्राइस दस है, यानी पंद्रह आर्टिकल पर मुझे हो रहा है दो रुपए का लॉस।
तो 45 आर्टिकल पर मुझे होगा छह रुपए का लॉस। लॉस निकालना है, पंद्रह का तीन गुना पैंतालीस, दो का तीन गुना छह। तो ये होता है इसका पहला वेरिएशन जहां पर दो रेट गिवन हो, एक कॉस्ट प्राइस का और एक सेलिंग प्राइस का। इसको करने के लिए हम लोगों ने बात की यहां तक। अब इसके सेकंड वेरिएशन की तरफ आते हैं जहां दो कॉस्ट प्राइस का रेट और एक सेलिंग प्राइस का रेट गिवन हो और उस पर आपको प्रॉफिट या लॉस पूछ लिया जाए। तो सेकंड एग्जांपल बढ़ने से पहले इसका एक और एग्जांपल मैं आपको कराता हूं जो आपकी स्क्रीन पर है। तो जरा देखें अपनी स्क्रीन पर <clears throat> क्वेश्चन आ चुका है, फटाफट आंसर्स बताएं कमेंट बॉक्स में, आंसर फटाफट बताते रहें। वीडियो आपके यूट्यूब चैनल पे हमेशा अवेलेबल रहेगा, ये वाला वीडियो भी। तो कभी भी डाउट वगैरह हो या कभी भी आवश्यकता पड़े तो आप पीछे जाकर कभी चैनल पे जाकर इन वीडियोस को फिर से देख सकते हैं अपनी आवश्यकता अनुसार। कोई चीज़ रिपीट करनी हो, फिलहाल कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, उसको देखकर आंसर बताएं। क्वेश्चन स्क्रीन में है जो हमारे पास, उसमें कह रहा है कि एक शॉपकीपर है, वो कोई आर्टिकल फाइव फोर एट रुपीज, आठ रुपए में पांच की दर से कुछ आर्टिकल खरीदता है और उन सभी को बेच देता है eight, eight four five rupees. एक दुकानदार कुछ वस्तुएं खरीदता है फाइव फोर एट रुपीज, आठ रुपए में पांच की दर से, और उनको वह बेच देता है एट फोर फाइव रुपीज, पांच रुपए में आठ की दर से, रिवर्स कर दिया है। तो आपसे कह रहा है कि बताइए उसका प्रॉफिट परसेंट या लॉस परसेंट जो भी है वो क्या है। चूंकि इस क्वेश्चन में परसेंट पूछ रहा है तो आप डायरेक्टली परसेंट निकाल सकते हैं। मैं डायरेक्टली परसेंट निकाल दे रहा, एट इंटू एट सिक्सटी फोर, ये हमारे पास कॉस्ट प्राइस आ गया। फाइव इंटू फाइव ट्वेंटी फाइव, ये हमारे पास सेलिंग प्राइस आ गया। Cost price, selling price, cross multiply method use कर लें जो जस्ट मैंने अभी आपको बताया। Eight into eight sixty four, five into five twenty five, साफ साफ दिख रहा है यहां आपको हो रहा है लॉस, क्योंकि सेलिंग प्राइस क्या है छोटा। प्रॉफिट भी आ सकता है, लॉस भी आ सकता है। मेरे दोनों एग्जांपल में लॉस ही आ रहा है, उससे कोई मतलब नहीं है, जो भी हो प्रॉफिट या लॉस। तो हमें लॉस हो रहा है और ये लॉस हो रहा है sixty four minus twenty five का, ये लॉस होगा सिक्सटी फोर पर इंटू हंड्रेड। ये हमारे पास वैल्यू आ गई, ये आया nine thirty nine upon sixty four into hundred या thirty nine hundred upon sixty four, ये हमारे पास वैल्यू आ गई। इसको आप और कैंसिल आउट कर सकते हैं, जितना भी सिंपलाई, सिंपली, सिंपलेस्ट फॉर्म में हो आप उसे सॉल्व कर सकते हैं, आप इसे सॉल्व कर लीजिएगा। तो ये एग्जांपल मैंने यहां पर आपको कराया, इसको और लिख सकते हैं आप थर्टी नाइन into twenty five upon sixteen. इसे आप कैलकुलेट कर लीजिएगा, ये डेसिमल में आएगा। मैं डेटा रैंडम ले रहा है इसलिए थोड़े इस तरह के नंबर्स आ रहे हैं। पेपर वगैरह में डेटा काफी आपको इजी और अच्छा मिलता है। या जो मैंने सेकंड प्रोसेस बताया जिससे मैंने आपको करने के लिए कहा, आप उससे भी कर सकते हैं। एट है तो इसको एट से मल्टीप्लाई कर लीजिए, सिक्सटी फोर रुपीज में फोर्टी, और इसको फाइव से मल्टीप्लाई, ट्वेंटी फाइव रुपीज में फोर्टी। ये कॉस्ट प्राइस, ये सेलिंग प्राइस आपको पता चल गया। चौंसठ पच्चीस लॉस हो रहा है थर्टी नाइन का लॉस सीपी पर इंटू सौ, यानी thirty nine hundred upon sixty four percent, ये हो जाएगा आपके पास आंसर। तो आप जिससे चाहें उससे सॉल्व कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये मैंने बात की इसके फर्स्ट वेरिएशन की। अब बात करते हैं इसका सेकंड वेरिएशन, जो कि आज के लेक्चर का हमारे लास्ट वेरिएशन है। इसमें भी इसी के वेरिएशन का आज हम इसे कंप्लीट कर लेंगे। इसका सेकंड वेरिएशन आता है जब कॉस्ट प्राइस के दो रेट और सेलिंग प्राइस का एक रेट गिवन हो और आपसे प्रॉफिट या लॉस परसेंट पूछ लिया जाए, तो कैसे सॉल्व करेंगे, क्या करना होता है उसमें। तो आइए जरा उसके लिए एक एग्जांपल लेते हैं। तो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, स्क्रीन पर आपके सामने एक एग्जांपल चल रहा है और क्वेश्चन में कह रहा है कि a shopkeeper purchase two type of orange, एक दुकानदार दो प्रकार के संतरे इन इक्वल क्वांटिटी बराबर बराबर मात्रा में खरीदता है। क्वेश्चन ध्यान से पढ़िएगा, वो कह रहा, कह रहा है कि एक दुकानदार दो प्रकार के संतरे बराबर बराबर मात्रा में खरीदता है और shopkeeper purchase two type of orange in equal quantity having rate, जिनके दर क्रमशः, रेट आपको गिवन है इसको खरीदने का। पहला रेट गिवन है फोर फोर फाइव रुपीज, पांच रुपए में चार, और दूसरा रेट गिवन है फाइव फोर फोर रुपीज, चार रुपए में पांच। एक दुकानदार दो प्रकार के संतरे बराबर बराबर मात्रा में खरीदता है, four four five rupees and five four four rupees, जो आपको मैंने बोर्ड पर यहां पर लिख दिया है। ये दोनों खरीदने के रेट है, यानी दोनों कॉस्ट प्राइस के रेट हैं, और उनको बेच देता है टेन रुपीज में नाइन की रेट से, and he sell them at rate of nine for ten rupees, और उनको वह दस रुपए में नौ की दर से बेच देता है। Then find his overall profit या लॉस परसेंट, तो कुल सौदे पर होने वाला उसका लाभ अथवा हानि प्रतिशत आपको बताना है। आप देखो पिछले क्वेश्चन, इस क्वेश्चन में बस अंतर इतना है कि वहां पर एक कॉस्ट प्राइस एक सेलिंग प्राइस का रेशियो गिवन होता था, यहां पर दो कॉस्ट प्राइस एक सेलिंग प्राइस का रेशियो गिवन है। तो पहले आपको इन दो कॉस्ट प्राइस को कंबाइंड रेशियो में यानी एक कॉस्ट प्राइस के रेशियो में रेट में चेंज करना होगा। उसके लिए आपको वही काम करना है, फाइव है तो ऊपर फाइव से मल्टीप्लाई, ट्वेंटी फाइव रुपीज में ट्वेंटी, और ये फोर है तो नीचे फोर से मल्टीप्लाई, सोलह रुपीज में ट्वेंटी।
पच्चीस रुपए में बीस, सोलह रुपए में बीस, फाइव से मल्टीप्लाई, फोर से मल्टीप्लाई। ऐसा मैंने क्यों किया यहाँ पर कॉस्ट प्राइस में ही दोनों काम ये मल्टीप्लीकेशन क्यों किया, क्योंकि क्वेश्चन में नंबर ऑफ आर्टिकल सेम है, यानी बीस खरीदा पच्चीस का, बीस खरीदा सोलह का। यानी अगर मैं टोटल बात करूं कॉस्ट प्राइस की तो इकतालीस रुपए में उसने कुल चालीस संतरे खरीदे, यानी मैंने चालीस संतरों का कॉस्ट प्राइस निकाल लिया फोर्टी वन। और हमारे पास जो रेट गिवन है सेलिंग प्राइस का वो है नाइन फोर टेन रुपीज, यानी नौ संतरे बेचता है दस रुपए में। तो ये तो कॉस्ट प्राइस का रेट हो गया, और ये हमारे पास सेलिंग प्राइस का रेट है वो दस रुपए में नौ संतरे बेचता है। अब ये क्वेश्चन पिछले वाले क्वेश्चन की तरह में कन्वर्ट हो गया, एक कॉस्ट प्राइस का रेशियो हो गया, एक सेलिंग प्राइस का रेशियो हो गया। तो अब पिछले वाले क्वेश्चंस में करने के लिए जो भी मैंने आपको मेथड बताया उनमें से आप किसी का भी यूज करके इसे सॉल्व कर सकते हैं। तो आइए जरा इसे सॉल्व करते हैं। मुझे PROFIT LOSS परसेंट बताना है तो मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करके सॉल्व कर ले रहा। इसको मैंने मल्टीप्लाई किया तो मेरे पास कॉस्ट प्राइस आया, क्योंकि ये कॉस्ट प्राइस वाला रुपीज है थ्री नाइनटी सिक्स रुपीज, और हमारे पास जो सेलिंग प्राइस आया इनको मल्टीप्लाई करने से वो आया फोर हंड्रेड रुपीज। फिर से सुनिए, यहां पर कॉस्ट प्राइस के दो रेट गिवन थे और इक्वल क्वांटिटी थी, तो हमने क्वांटिटी यानी फाइव एंड फोर, फाइव को ऊपर मल्टीप्लाई किया ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी, फोर को नीचे मल्टीप्लाई किया सोलह और बीस, दोनों को ऐड कर दिया क्योंकि दोनों को मिलाया गया। ये दोनों कॉस्ट प्राइस का रेशियो है, ताकि हम सिंगल कॉस्ट प्राइस के रेशियो में आ जाएं। वो आया फोर्टी वन रुपीज में फोर्टी। ये ओवरऑल कॉस्ट प्राइस का रेट हो गया। ओवरऑल सेलिंग प्राइस का रेट हमारे पास ये है। अब चूंकि ये सिंगल रेट में कन्वर्ट हो चुका कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस के, तो हम ओवरऑल PROFIT AND LOSS इसलिए निकाल सकते हैं। उसके लिए मैंने क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, यह आया three ninety six, forty one into nine, selling price के लिए टेन इंटू फोर यानी फोर हंड्रेड। यहाँ साफ साफ दिख रहा है कि हमें प्रॉफिट हो रहा है क्योंकि हमारा सेलिंग प्राइस बढ़ा है, और ये प्रॉफिट जो हमारे पास है वो है थर्टी वन रुपीज का, four hundred minus three sixty nine upon three sixty nine into hundred, यानी thirty one hundred upon three sixty nine percent. ये हो गया हमारे पास प्रॉफिट का आंसर। मैं फिर से रिपीट कर दूं, मैं आपको बताते वक्त, पढ़ाते वक्त, समझाते वक्त आप डेटा मैं अपनी तरफ से रैंडम लेता हूं, इसलिए मेरे आंसर ऐसे आ रहे हैं। जो प्रैक्टिस क्वेश्चंस होंगे, जो पेपर वगैरह में क्वेश्चंस आते हैं, वह डेटा काफी अच्छे होते हैं, सॉल्व करने के बाद सिंपल सा आंसर आपको मिलता है। प्रोसेस सेम है, प्रोसेस में कोई दिक्कत नहीं है। उम्मीद करता हूं आपको ये वाला एग्जाम्पल भी समझ में आया होगा। तो लेते हैं आज के सेशन का आखिरी एग्जाम्पल, इसी से मिलता जुलता। तो आइए जरा देखते हैं, जो कि आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, और आप बिना समय व्यर्थ किए हुए फटाफट आंसर बताएं। जो लोग समझ चुके हैं, जो लोग नहीं समझे हैं, जिनको कहीं दिक्कत है, वो लोग भी कोशिश करें, आंसर कमेंट बॉक्स में देते रहें। फिर जब मैं उसको बताऊं तो फिर आप उसे मैच करें कि कहां गलती हुई या क्या, अ, कमी रह गई। तो दोस्तों अगला एग्जाम्पल आपकी स्क्रीन पर जो आ चुका है, उसमें भी बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन है, कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है। वहां पर भी रेट गिवन है कॉस्ट प्राइस के दो, नंबर ऑफ आर्टिकल यहां पर भी सेम है, सेलिंग प्राइस का भी एक रेट गिवन है और आपसे ओवरऑल PROFIT LOSS परसेंट पूछा गया है। तो आइए जरा देखते हैं कि इसको कैसे क्या करेंगे, क्या आएगा इसका आंसर। प्रोसेस हमारे पास है, तो मैं पहले रेट लिख लूं अगर कॉस्ट प्राइस का, तो पहला रेट गिवन है थ्री रुपीज में two, two four three rupees question में कह रहा है, और दूसरा क्वेश्चन कह रहा है चार रुपए में पांच, फाइव फोर फोर रुपीज। दो प्रकार के उसने आर्टिकल, दो आर्टिकल खरीदे जिनके रेट दोनों के अलग अलग हैं। पहले का रेट है टू फोर थ्री रुपीज, दूसरे का रेट है five four four rupees. Equal quantity में उसने खरीदा है और उनको मिक्स किया और उसने उसको बेच दिया है पांच रुपए में छह की दर से, यानी सिक्स फॉर फाइव रुपीज। तो हमें प्रॉफिट या लॉस बताना है, तो चलो नंबर ऑफ आर्टिकल सेम कर लेते हैं। फाइव से मल्टीप्लाई फिफ्टीन रुपीज, टेन, टू से मल्टीप्लाई एट रुपीज, टेन। देखो आर्टिकल सेम हो गए, दोनों से बराबर बराबर उसने खरीदा, तो ये हो गया ट्वेंटी और ये हो गया ट्वेंटी थ्री रुपीज। यानी हमारे पास कॉस्ट प्राइस का रेट आ गया कि उस दुकानदार ने जितने भी आर्टिकल खरीदे होंगे, हमें नहीं पता कितने आर्टिकल उसने खरीदे, उसका जो इक्विवेलेंट कंबाइंड रेट आएगा वो आएगा ट्वेंटी थ्री रुपीज में ट्वेंटी, यानी ट्वेंटी फोर ट्वेंटी थ्री रुपीज। और कॉस्ट प्राइस का रेट मिल गया, सेलिंग प्राइस का रेट भी हमारे सामने आ चुका है, क्वेश्चन में गिवन था। अब बस हमें PROFIT LOSS जो भी है वो कैलकुलेट करना है। तो कॉस्ट प्राइस की वैल्यू निकाल लेते हैं, सेलिंग प्राइस की भी वैल्यू निकाल लेते हैं। कॉस्ट प्राइस के लिए ट्वेंटी थ्री और सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि कॉस्ट प्राइस वाला रुपीज ये है, तो eight one thirty eight अट्ठारह कैरी वन ट्वेल्व प्लस वन थर्टी, और ये हो गया हमारे पास ट्वेंटी इंटू फाइव यानी हंड्रेड। तो कॉस्ट प्राइस भी आ गया, सेलिंग प्राइस भी आ गया, दोनों में, अ, कोई ज़्यादा, अ, वैल्यू आ चुकी है और दोनों में हमें कंपैरिजन करने पता चल रहा है कि सेलिंग प्राइस हमारा क्या है, कम, यानी यहाँ हमें लॉस होगा और ये जो लॉस होगा वो आप देख सकते हैं थर्टी एट रुपीज़ का है और ये लॉस सीपी पर होगा इंटू हंड्रेड। सॉल्व किया, टू से कट गया, नाइनटीन टाइम्स टू से कट गया सिक्सटी नाइन, ये हमारे पास आ गया आंसर नाइनटीन हंड्रेड अपॉन सिक्सटी नाइन परसेंट, उन्नीस सौ बटा उनहत्तर प्रतिशत। तो दोस्तों आज के लेक्चर में हम लोगों ने एक छोटे से वेरिएशन की बात की जहां पर एक रेट, रेट गिवन होता है, एक रेट कॉस्ट प्राइस का, एक रेट सेलिंग प्राइस का, तो उसको सॉल्व करने का तरीका देखा, नंबर ऑफ आर्टिकल देके प्रॉफिट पूछे, PROFIT LOSS देके नंबर ऑफ आर्टिकल पूछे, वो भी आप निकाल सकते हैं, या PROFIT LOSS परसेंट पूछे उसे भी आप कैलकुलेट कर सकते हैं। उसी का सेकंड वेरिएशन देखा जहां पर दो रेट गिवन होंगे कॉस्ट प्राइस के, नंबर ऑफ आर्टिकल सेम, और एक रेट गिवन होगा सेलिंग प्राइस का, तो ओवरऑल प्रॉफिट या लॉस परसेंट निकालना। यहां पर भी नंबर ऑफ आर्टिकल वगैरह देके कुछ भी पूछे आप निकाल सकते हैं। जैसे अगर मैं इसी क्वेश्चन में आपको समझाऊं तो मेरे पास 138 और 100 आया है, ये कॉस्ट प्राइस और ये सेलिंग प्राइस है, और ये कॉस्ट प्राइस और ये सेलिंग प्राइस हमारे पास कितने आर्टिकल का आया, तो उसके लिए मैंने आपको बोला था इनको मल्टीप्लाई कर देना 120। तो 120 का मतलब 120 पहला भी 120 दूसरा भी, यानी ये 240 आर्टिकल का आया। 240 आर्टिकल का हमारे पास वैल्यू मिल गई। फिर वहां से जो भी प्रॉफिट और लॉस वगैरह होगा, क्वांटिटी देकर वैल्यू या वैल्यू देकर क्वांटिटी, वो भी आप कैलकुलेट कर सकते हैं। कहने का जो मतलब है वो ये है कि इस तरह का जो भी क्वेश्चन आएगा वहां पर रेट गिवन जहां पर भी होगा, सेम दो होंगे या सिंगल सिंगल होंगे, वहां पर भी आप इसे सॉल्व कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं आज के सेशन में जो चीजें आपको बताई गई आपको समझ में आई होंगी, बिल्कुल ईजी वेरिएशंस थे। नेक्स्ट लेक्चर पर यानी कल हम लोग बात करेंगे, कल हम मिलेंगे और एक और वेरिएशन के साथ और काफी अच्छे क्वेश्चन के साथ। तब तक घरों में रहिए, सुरक्षित रहिए, स्वस्थ रहिए और ऑनलाइन पढ़ाई करते रहिए। तब तक के लिए धन्यवाद।